नमश्कार दोस्तों में नाम है केशन हर्चन्दन स्वागत है आपका मेरे चनल में और आज मैं बाप करने बाला हूँ Avenger Endgame के लूप होल के बारे में, स्टोरी के प्लॉट होल के बारे में तो ये जो वीडियो है ये बहुत ही ज़ादा स्पाइलर का होने वाला है तो अगर आपने अभी तक Avenger Endgame Movie नहीं देखिए तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है आपके लिए मैंने एक Avenger का Non-Spoiler Review वीडियो कल अपलोड किया था आप उसे देख सकते हैं और जिन लोग ने भी तक मेरा Avenger Endgame का स्पोईलर फ्री रिव्यू नहीं देखा है उसका लिंक मैंने उपर आई बार में दे दिया है तो वहां से जाके आप मेरा Avenger का Non-Spoiler Review चेक कर सकते हैं और इस वीडियो को आप तभी देखिएगा जब आपने Avenger Endgame Movie देख ली हो अधरवाइस नहीं देखिएगा क्योंकि इसमें Major Spoilers हैं तो चलिए शुरू करते हैं वेलकम बैक गाइस तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं फिर सेवर बताते हैं चाहता हूँ कि इसमें काफी सारे स्पाइलर होने वाले हैं Avenger Endgame के तो अगर आपने अभी तक मूवी नहीं देखी है तो प्लीज इस वीडियो को यहीं स्टॉप कर दीजिए पहले आप जाके है उसके बारे में दूसरा है infinity gauntlet के बारे में और तीसरा इंविटी स्टों के बारे में तो सबसे पहले शुरू करते हैं टाइम ट्रेवल थे वरी के जो लूप होल्स है तो टाइम ट्रेवल पूरी का सबसे पहला लूप होल जो मुझे समझ में जिन्वाधर आया जिसने प्रेजेंट में थोर जो है वह फैनोस को मार देता है उसकी उसका सरकलम कर देता है यह हमने देखा शुरू के अध्यगंटे में ही उसके बाद यह लोग जाते हैं पास्ट में तो पास्ट में यह लोग सारे इंपिनिटी स्टों कलेक्ट करना चाहते हैं जिससे कि जो फैनो से वह भी प्रेजंट में आ जाता है तो इस तरीके से पास्ट जो है उसका थैनौस प्रेजंट में आ गया है और जो प्रेजंट का थैनौस है उसको आर्मी के साथ धूल में उड़ा देता है तो अब यहां question यह arise होता है और जैसा कि मुझे बताया भी गया है जो chosen one है वो हल्क को कहती है कि अगर तुम यह infinity stone ले गए मुझसे तो जो balance है जो होनी होने वाली है आगे वो नहीं होगी क्योंकि stone तुम ले जाओगे तो हल्क कहता है कि मैं आपको वापस कर दूँगा जिससे पास्ट और फ्यूचर का जो balance है वो बना रहे पास्ट में जो गटना होनी है वो हो उनमें कोई बाधा नहीं आए और फ्यूचर को हम लोग चेंज कर पाए इस बेस पर दा चोजन वन हल्क को वह infinity stone देती है तो और आकरी माम ने देखा है कि कैप्टर अमेरिका भी टाइम ट फास्ट यूगों है उन लेर्स में और वो इस इंफिनिटी स्टोन वापस रखके आता है तब सवाल यह उतता है कि जब आपने पास्ट के थैनोस को स्वेचर में मार दिया तो फ्यूचर में आप दो थैनोस मार चुके तो जो इनफिनिटी स्टोन की जो पुरी टाइम और दूसरी चीज यह एक बड़ी दिल्चस्प सी बात है पता नहीं मतलब यह सिनेमाटिक युनिवर्स से नहीं है लेकिन टाइम ट्रेवल से रिलेटेड हैं कि यह लोग पांस साल बाट टाइम ट्रेवल में जाते हैं और वहां से आकर हल्क स्नैप करता है और वागी सारे लो काफी एपोकलपस टाइप का माहौल है सब तरफ क्योंकि आदियाबादी गायव हो गई है उनके उनके मॉमेंटम बनाए गया है अब क्या हो मतलब यह एवेंजर्स को सोचना चाहिए था एस रियल वर्ल्ड प्रस्पेक्टिव से क्या होगा जब विश्व की आबादी या अर्थ की आबादी चस्ट डबल हो जाएगी या यूनिवर्स की आबादी जस्ट डबल हो जाएगी चलिए यूनिवर्स को छोड़ भी देते तो अर्थ की आबादी जस्ट डबल हो जाएगी सब्सक्राइब आज हम टू मिलियन है तो हम फूर मिलियन हो जाएगे एकदम से स्नैप से तो क्या फरक पड़ेगा अर्थ के रिसोर्स पर लोगों की लाइफस्टाइल पर जो लोग अलएड़ी जी रहे हैं पांत साल का समय बीच चुगा है उन लोग नमने आपको मना लिया है चीज़े वापस पट्री पर आ रही है और एक दिन अचानक ही अर्थ की आवा आली बात है ऐसे यूमन पॉइंट व्यू ऐसे डिफरेंट प्रस्पेक्टिव के अर्थ पर नेचर पर रिसोर्स पर उसका क्या फरक पड़ेगा कि एकदम से ही आवादी डबल हो जाए तो यह मुझे टाइम ट्रेवल में यह दो चीज़े थोड़ी सी अकरी थी इन दो ची सब्सक्राइब खुए है तो रैंगला रोक में कि कैसे थानोस उनके पास आया था और उसको बताया था तुम्हें एक इंफनिटी गॉटन बनाना है जो इनफिनिटी स्टोण की पावर को कंट्रोल कर सके क्योंकि इंफनिटी स्टोर्न वाकई में बहुती पावरफुल है औ जिसे इस चीज़ में महारात हांसिल हो तो पीटर दिंकलेश का जो करेक्टर है उसने इन्फिनिटी गॉंटलेट बनाया था लेकिन अब यहां फ्यूचर में इनके पास इन्फिनिटी गॉंटलेट नहीं है तो इन्होंने क्या किया आइरन मैं ने अपनी टेक्निलोजी से एक इन्फिनिटी गॉंटलेट बनाया तो पहली चीज तो यह कि आईरन मैं टोनी स्टार्क एक नॉर्मल यूवन बिंग है और वो सिर्फ अर्थ की ही साइंस जान ले चाहे उन्होंने कैसे बना लियो चाहे कुछी बना लियो लेकिन इन्फिनिटी स्टोन पावर को कोई चीज हैंडल कर सके ऐसी चीज बनाना टोनी स्टार्क ने कैसे सीगा एक तो यह मुझे चीज समझ भी नहीं है चलिए ठीक हमें बढ़ मान लेगी टोनी स्टार्क ने एक ऐसा ऐसी चीज बना लिया जो इन्फिनिटी स्टोन की पावर को हैंडल कर सकता है तो जब उसने इतना बड निकलेगा क्योंकि हल्क भी गामा डिटियेशन से ही बने हैं तो जब उन्हें यह चीज पता है कि इसको यूज करने पर किस चीज का रेडियेशन होगा और आईरन मैन एतने शक्षम हैं कि वह इन्फिनिटी गॉंटलेट बना सकते हैं तो क्या वह उस गामा रेडिएशन को कंट्रोल करने का कोई विकल्प नहीं बना सकते कि वो कामा रिडियेशन कंट्रोल हो जार और कोई भी उस गॉंटलेट को हैंडल कर सके तीसरा जो मेजर इश्यू मुझे लगा वो है इंफिनिटी स्टोंस का जैसा कि हम कार्जान अफ दर गेलक्सी में देख चुके हैं दा कले स्टोंस हैं उनका सरि एक ही यूज बताया गया है वह है गॉंटलेट के साथ में उसका स्नैप से स्ट्ड़ करो नाशे है नहीं दी गई गई है बाकि सारे स्टोंस के बारे में कि इनसे और क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता है साथ ही एक चीज़ और मुझे मतलब लेकिन इस मुवीम ने-डेम में कई लोगों ने उसे स्टोण को हाथ में लिया है हम देखते लिए एंगते फ्यायोव व्यव हैं एक आप इस्टोन को अगरे देशन कूथ मूझ सक्ता इसक्ता है कि स्टॉन को हैं बहुत ख़र सकता है लेकिन अच्छ को में बड़ेशन पयाई । नहीं होती क्या लोगों यह ऐना हाँ नहीं लिए लग garlic स्टोन को बेर हैंड से एक मौटल आदमी नहीं चू सकता वो डिस्ट्रॉइब जाएगा और वहीं एंड गेम में लोग उसे चू रहे हैं लोग उसे हाथ में रहे हैं और सबसे बड़ी बात एक और है कि एंड गेम के क्लामेक्स में लोग जो गॉंटलेट है उसको थैनोस से सब करस रहे हैं कि कि यहां से अब ऑंगराई में कभी अब्लैक में तक रही हैं यहां देख सकते हैं कि जो गौंटलेंट अइसको पर से यह किसी यहां से जाइक पर नहीं जोग रहते हैं ऊब.. हुआ है इस मूवी में वो सब लेके हां से वाँ यहां से वा उसको भाग रहा है गॉंटलेट को और मुझे जिसने भागने की जरूवत ही क्या है क्या था कि आप लोग पुरानी बैटल इसलिए हर गाते क्यों कि मैं आप के सांथ नहीं थी और यह तो तू गॉंटलेट आप और वह भी फाइटिंग कर रहा है और डियालॉबवाजी कर रहा है कि हो मैं ऐसे कर दूंगा मैं वैसे कर दूंगा यार उत्ती देन में तो तुमहें से डालोग बोलो किया हना का को नी को कुई टार नहीं सकता है और होनी भी मैं हूँ और अरे तँछिटिंग हो गई तुमने डायलोग पूरे ही नहीं किया तुमने तो चोटकी बेजा दी गलज महात है जिटी हो गई ऐसा करते था लेकिन थैनोस भी डायलोग मारने में मस था होनी को कोई टाल नहीं सकता और होनी भी में अन्होनी जितने में तो कैप्टर मरवा ले बाई दे दे तो थैनोस प्रिश तो ऐसी बहुत सारे चीजे हैं जो ठीक है डायरेक्टर ने ऐसा नहीं किया क्योंकि उसे हमें एक ग्रैंड एपिक बैटल देनी थी आइरन मैन को एक नाइस फेरवेल देना था कि आईरन मैन उसको पहनता और स्नैप करता है क्योंकि आयरन मैन का फेरवेल था वह आ प्रिश चीज को करते हैं तो आप दो पैरलर यूनिवर्स एक साथ चलाते और उन दो पैरलर यूनिवर्स में बैलास करना काफी मुश्किल हो जाता है मैंने एक मूवी देगी ती डेजावू डैंजल वाशिंग्टन की उसमें डैंजल वाशिंग्टन टाइम ट्रेवल करक गए है उसमें से एक मर जाता है और एक सर्वाह utilization में रहने लग जाता है वहापस नहीं आता decorating में तो प्रिजएंट टाइम डैंजल वाशिंग्टन गाया है और उस वहां पर घ्यावन तो यह का यह का उब tehd 200 न ग Spaß तो प्लीज मुझे नीचे comment box में होता है कि आप क्या सोचते हैं इन loop holes के बारे में और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को share कीजिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए नीचे bell icon को ज़रूर दबाईए जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो अप्लोड करूँ वो आपके पास सबसे पहले update हो Thank you very much